आज मैं एक साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट रेसेपी शेयर करूंगी सूजी के अपपे इसे हम अपपम और पनियारम भी कहते हैं ये एक टेस्टी और बहुत हेल्दी ब्रेकफास्ट है इसे आप किट्स के लंज बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं सूजी के अपपम बनाने के लिए मैंने एक कप सूजी ली है रवा आप कोई भी सूजी यूज़ कर सकते हैं वनफोर्थ कप राइस फ्रोल लिया है चावल का अटा अगर ये अवेलेबल नहीं है तो आप इसे अवाइट कर सकते हैं हाफ कप दही एड़ करेंगे अब इसे मिक्स कर ले अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके हम इसका बैटर तयार करेंगे मैंने इसमें पहले हाफ कप पानी एड़ किया है बैटर में कोई लंब्स ना रहे इसका ध्यान रखना है तो अब ये बैटर तयार है इसे 15 मिनिट के लिए साइड में रख देंगे 15 मिनिट के बाद अब ये बैटर थोड़ा सा थीक हो गया है इसमें जो रवा है वो पानी अच्छे से एब्सॉब करता है फिर से मैंने इसमें 1 फोर्थ कप पानी एड़ किया है अब हम इसमें नमक एड़ करेंगे मैंने यहाँ पे 1 फोर्थ कप चॉप्ट हरा दनिया एक उनियन और एक टमेटो को चॉप कर लिया है वो हम उसमें एड़ करेंगे आप अपनी चॉइस के वेजीटेबल्स इसमें एड कर सकते हैं अब घाजर और कैपसिकम भी एड़ कर सकते हैं अब हम इसे मिक्स करेंगे अभी भी यह बैटर थोड़ा थीक है फिर से हम दो से तीन चम्मच पानी एड़ करेंगे तो अब यह बैटर तैयार है अब हम तड़का लगाएंगे मैंने 1 टेबल स्पून ओई लिया है ओई घरम होने के बाद उसमें 140 ती स्पून राई एड़ करेंगे मैंने 2 हरी मिर्च और थोड़े से करी पत्ता चॉप कर लिया है वो भी उसमें एड़ करेंगे अगर आप ज्यादा तीखा खाते हैं तो हरी मिर्च ज्यादा एड़ कर सकते हैं पिंच ओफ हिंग एड़ करेंगे अब गैस की फ्लेम बंद करके इस तड़के को हम बैटर में डाल देंगे अब हम इसे मिक्स करेंगे अब इसमें 1 फोर टीस्पून कुकिंग सोडा एड़ करेंगे फिर से इसे मिक्स करेंगे हमें ये बैटर सेमी थीक रखना है ये बैटर हमें ज्यादा पतला या ज्यादा थीक नहीं रखना है तो अब ये बैटर तयार है अपपम बनाने के लिए मैंने ये अपपे पैन का यूज किया है इसे हम गैस पर रख देंगे और इसमें 2-3 ड्रॉप ओल या घी हम इसमें डाल देंगे पैन गरम होने के बाद हम उसमें बैटर डाल देंगे बैटर हम पूरा ही फिल करेंगे गैस की फ्लेम मैंने लो रखी है अब हम इसे 3 मिनिट के लिए एक ही साइट पे कूप करेंगे 3 मिनिट के बाद हम इसकी साइट चेंज करेंगे गैस की फ्लेम मैंने लो रखी है अगर गैस की फ्लेम थोड़ी से भी हाई करेंगे तो ये अपम अंदर से कच्चे रहे जाएंगे इसकी साइट चेंज करने के बाद फिर से हम इसे 3 मिनिट के लिए कूप करेंगे गैस की फ्लेम मैंने लो रखी है 3 मिनिट फिर से कूप करने के बाद ये अपम अच्छे से कूप हो गये है अब हम इसे निकाल लेंगे तो ये सूजी के अपपे तयार है ये घर्मा गरम बहुत ही अच्छे लगते है इसे आप टामिटो कैचप के साथ या फिर सामभर और कोकोनट चटनी के साथ भी सव कर सकते है